नमस्कार दोस्तों, उम्मीद है आप लोग स्वस्थ होंगे, खुश होंगे। हाजिर हूँ मैं मैनीटर टाइगर की एक और स्टोरी के साथ। दोस्तों आज की स्टोरी है मर्विन स्मिथ की और स्टोरी रही होगी 1890 के आसपास की। दोस्तों स्टोरी है तत्कालीन मैसूर स्टेट की। एक्चुअली उस समय मैसूर स्टेट के नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर पर मर्विन को भेजा था कि वो वहाँ ज़रा देखें कि कहीं पर सोना होने की पॉसिबिलिटी है क्या, यानी कि उस प्रोस्पेक्ट को एक्सप्लोर कर रहे थे उस इलाके में। इलाका काफ़ी वीरान इलाका था, जंगली इलाका था। वहाँ पर डेट पाम, बैम्बू इस तरह के पौधे थे और काफ़ी बड़ी तादाद में थे। और ये एरिया है, ये था चित्रदुर्ग और शिमोगा जो दो डिस्ट्रिक्ट हैं उनके बीच का एरिया था। जंगल तो काफ़ी थे एरिया में, लेकिन उसके अलावा एक और चीज़ यहाँ पर था कि इस एरिया में tigers बहुत थे। वैसे भी उस समय भारत में tigers की संख्या बहुत ज़्यादा थी, नॉर्थ से लेके साउथ तक, और देश में एट ए टाइम कई मैनीटर एक्टिव रहते थे, क्योंकि कई इलाकों में जहाँ पर मैनीटर थे या tigers थे वहाँ पर लोग भी जंगल का शिकार करते थे। जंगल में जंगली जानवरों का, हिरन भी बहुत सारे लोगों का फेवरेट शिकार हुआ करता था। अच्छा, आज की तरह खेती-बाड़ी इतनी ज़्यादा नहीं थी, लोग इतने विकसित भी नहीं थे। जंगल में रहने वाले लोग तो ज़्यादातर नॉन वेज पर ही ज़िंदा रहते थे, वो किसी भी प्रकार के जानवर को मार लेते थे। तो जाहिर था जब इंसान के द्वारा जंगलों में इस तरह जानवरों को मारा गया तो tigers का जो नेचुरल फूड था वो कम हो जाता। तो उसकी पूर्ति के लिए या तो वो पालतू मवेशियों को मारते थे या फिर भूख ज़्यादा बढ़ जाती थी तो फिर इंसान को मारने लगते थे। इंसान को एक बार मार लेते थे तो फिर उनके मन में ये बात आ जाता था कि ये एक शिकार है जिसको सबसे आसानी से मारा जा सकता है, लिहाजा फिर वो एस्टेब्लिश्ड मैनीटर बन जाते थे। उस समय जितने भी इलाके थे नॉर्थ से लेके साउथ तक, उनमें tigerhunting पर कोई विशेष पाबंदी नहीं थी, यानी कि आपको सरकार से लाइसेंस लेना होता था और उसके बाद आप अगर ट्रॉफी हंटर हैं तो अपना शौक़ पूरा कर लीजिए, या अगर आप किसी इस तरह के टाइगर को मारना चाहते हो जो किसी इलाके के मवेशियों के लिए ख़तरा बना है या कहीं पर वो इंसानों को मार रहा है, तो उसके लिए भी आपको परमिशन आसानी से मिल जाती थी।
तो जिस इलाके की ये बात कर रहे हैं, चित्रदुर्ग और शिमोगा डिस्ट्रिक्ट के बीच के इलाके की, उस इलाके के बारे में भी ये कहा जाता था कि वहाँ पर tigers बहुत ज़्यादा होते थे। हो सकता है आसपास के इलाकों में tigers का भोजन न हो, कम हो, तो और जगह से इस तरफ माइग्रेट कर जाते थे और यहाँ पर कई बार वो इंसानों पर भी हमला कर देते थे जाने अनजाने में, और जो पालतू मवेशी थे उन पर तो हमला करते ही करते थे। अच्छा, जब tigers उस इलाके में ज़्यादा थे तो जाहिर था इंसानों का मूवमेंट भी कम हो जाता था। तो सरकार की तरफ से घोषणाएं बनाई हुई थी कि जो भी टाइगर को मारेगा उसे इनाम दिया जाएगा, यानी कि tigers को मारने पर उसमें लोगों को इनाम दिए जाते थे। तो वहाँ पर एक मैनीटर टाइगर एक्टिव हुआ था जिस समय मर्विन वहाँ गए हुए थे। उस टाइगर को, उस टाइगर की वजह से बहुत सारे लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी। करीब 26 लोग उसने मारे थे जो कि नॉन थे, गवर्नमेंट रिकॉर्ड में जो थे, और उनके रिकॉर्ड के अलावा कई और लोग भी हो सकते हैं जो उसके हमले में घायल हो गए थे और सब्सिक्वेंटली उनकी डेथ हो गई। और कई लोग ऐसे हैं जिनके बारे में कोई जानकारी किसी को नहीं मिली। कई बार लोग होते थे कि दूर गांव कहीं जाते थे अपनी रिश्तेदारी में, घर से निकले रास्ते में गायब हो गए, जहां पहुंचना था वहां भी नहीं पहुंचे और अपने घर से भी निकल गए। महीनों बाद पता चला कि ये बंदा तो गायब हो गया, कहाँ गया कुछ पता नहीं। तो बहरहाल ये मैनीटर टाइगर वहाँ पर काफ़ी एक्टिव हो गया था। अब इसकी वजह भी ये थी कि इसको मारने की कोशिश की थी पहले, और कोशिश इस वजह से की थी क्योंकि इलाके में tigers बहुत ज़्यादा थे और उसके अलावा गवर्नमेंट का जो रिवॉर्ड था वो एक वजह थी। तो एक बार क्या हुआ कि वहाँ का कोई लोकल व्यक्ति जंगल में गया हुआ था, वहाँ एक आर्टिफिशियल लेक बना था, तो वहाँ पर जंगली गूज आते थे, तो उसको मारने के लिए वो एक पेड़ में बैठा था अपनी गन लेके। गन कोई भारी नहीं थी, हल्की गन थी, और उस जिस जानवर को मारने के लिए वो गया था वो आसानी से मर जाता उससे। वो पूरी दिन भर वहाँ बैठा रहा, लेकिन कहीं कोई उसे दिखाई नहीं दिया। लेकिन उसने क्या देखा कि एक टाइगर आया जंगल से और आके उसी के पेड़ के नीचे बैठ गया। कुछ देर बैठा रहा और फिर लेट गया धूप में।
पहले तो ये व्यक्ति शांत बैठा रहा, इसने कुछ नहीं किया, लेकिन फिर अचानक उसे ध्यान आया कि अगर मैं टाइगर को मार दूं तो गवर्नमेंट ने जो रिवॉर्ड घोषित किया हुआ है वो उसे मिल जाएगा। शायद उस ज़माने में जो रिवॉर्ड था वो पैंतीस या चालीस रुपया सरकार ने घोषित किया हुआ था और यह अमाउंट बहुत बड़ा हुआ करता था तब। यह बात उसके दिमाग में आई तो उसने ऊपर से निशाना लगाया। उसने निशाना खोपड़ी का लगाया था, खोपड़ी के बजाय वो गोली टाइगर की आंख में लगी। और जैसा कि मैंने कहा, उसकी जो गन थी वो कोई भारी गन नहीं थी, बल्कि छोटे मोटे जानवरों को या पक्षियों को मारने के लिए उसको यूज़ किया जाता था। तो टाइगर को जैसी गोली लगी, टाइगर उछला हवा में, जोर से दहाड़ा। उसके बाद उसने जिस पेड़ में वो व्यक्ति बैठा था, कुछ देर तक उसके बार्क को उसने फाड़ा अपने पंजों से। उसके बाद धीरे धीरे गरजता हुआ वो जंगल में चला गया और इवेंचुअली उसकी जो गुर्राहट थी, दहाड़ना था, वो बंद हो गया। यह व्यक्ति शुरू में तो डर गया टाइगर की बॉडी लैंग्वेज, उसके दहाड़ने को देखकर, लिहाजा वो दुबका रहा पेड़ में। दो घंटे करीब हो गए जब उसे लगा कि अब टाइगर जंगल में काफ़ी दूर चला गया, या उसे ये भी उम्मीद थी कि मर गया होगा, तो पेड़ से उतरा और घर आ गया। दूसरे दिन अपने गांव के साथियों को लेके वो जंगल में गया ढूंढने के लिए कि टाइगर उसे कहीं मरा हुआ मिलेगा। उसे पूरा यकीन था कि टाइगर मर जाएगा उसकी गोली से, लेकिन उसने अपने साथियों के साथ उस इलाके में पूरा ढूंढा, अच्छी तरह ढूंढा, कहीं कोई टाइगर उन्हें नहीं मिला। तो इस प्रकार उसका जो इनाम की लालसा मन में थी वो भी धूमिल हो गई। इस प्रकार कई दिन बीत गए, करीब करीब दो हफ्ते हो गए और उन दो हफ्ते में उन्हें खबर मिली कि रास्ते में कोई एक व्यक्ति एक जगह से दूसरी जगह जा रहा था, वो गायब हो गया, जहाँ जाना था उसने वहाँ नहीं पहुँचा। उसके बाद एक हफ्ते बाद दूसरा व्यक्ति गायब हो गया, फिर तीसरा, इस तरह लोग गायब होने लगे। अब इतना ही नहीं हुआ, लोग गायब हो रहे हैं उसकी वजह भी लोगों की समझ में आ गई कि यहाँ पर एक मैनीटर टाइगर आ गया। लोगों ने देख लिया था उसे और लोगों ने ये भी देख लिया था कि ये मैनीटर टाइगर जो है ये एक आंख वाला है, एक आंख इसकी है नहीं। और जाहिर है जो उसको चोट लगी थी, उसकी एक आंख उसमें चले गई थी, तो आपने उसे एक अपंग बना दिया, यानी कि जो उसकी नेचुरल फूड को पाने की जो उसकी ताकत चालाकी होती थी उसको आपने ख़त्म कर दिया, जिसकी वजह से वो एक आसान से शिकार को ढूंढने लगा और भूख के मारे उसे रास्ते में चलता हुआ कोई इंसान मिला, उसको उसने मार दिया। उसके बाद उसकी इंस्टिंक्ट से उसे पता चला कि ये तो आसान शिकार है, वो एक एस्टेब्लिश्ड मैनीटर बन गया। कहने का अर्थ ये है कि उसको मैनीटर बनाने में पूरी तरह से इंसान का हाथ था। अब उस मैनीटर की वजह से उस इलाके में काफ़ी परेशानियां लोगों को होने लगी, सरकार तक बात चले गई। तो जब ये वहाँ पहुँचे थे मरविन, तो इन्होंने उस मैनीटर के बारे में सुना और ये भी सुना कि करीब 26 लोग अभी तक इस मैनीटर ने मार दिए हैं और उस इलाके के लोग इससे खासे परेशान हैं। ये अपने फॉरेस्ट बेंगलोर में रहते थे और कई दिन हो गए थे इनके पास कोई मेल दूसरी जगह से आई नहीं थी और उसकी एक विशेष वजह ये थी कि इस टाइगर ने जो मेल कैरियर्स थे पुराने ज़माने में, हरकारा जिन्हें बोलते थे, हरकारों को मारना भी शुरू कर दिया। अब हरकारों को शायद मारना इसलिए शुरू किया कि इसे कोई और इंसान नहीं मिला। हरकारा चूंकि उसकी नौकरी है और उसको मेल कैरी करनी है एक जगह से दूसरी जगह और उसे जाना ही जाना है उस रास्ते से। उसके अलावा जब इस तरह से ये हरकारे एक जगह से दूसरी जगह जाते थे तो उनके कंधे में एक लकड़ी होती थी जिसके एक तरफ घुंघरू बंधे होते थे जिनसे आवाज़ आती थी और दूसरे सिरे पर डाक का थैला लटका होता था जिसमें डाक होती थी। ये उसका एक टिपिकल उनकी ड्रेस हुआ करती थी। तो हो सकता है जब इस टाइगर को कोई और भोजन नहीं मिला, इसने देखा कि आवाज़ आ रही है कहीं कोई की किसी के चलने की, तो इसने रास्ते किनारे हो बैठ कर कहीं छुप के इंतज़ार किया और इसने देखा है कि इंसान आ रहा है। एक दिन इसने उसे मार दिया, कुछ दिनों बाद उसे फिर वो वही सेम आवाज़ सुनाई दी, तो उसकी इंस्टिंक्ट ने बताया कि हाँ ये आदमी आ रहा है। उसने दूसरे को मारा। इस प्रकार उसने करीब चार हरकारों को मार दिया था। और अब मुश्किल ये हो गई थी कि वहाँ पर किसी भी व्यक्ति ने मेल ले जाने से इनकार कर दिया, यानी कि लोगों को जो चिट्ठियाँ मिलती थी पहले वो मिलनी बंद हो गई। और सेम चीज़ इनके साथ भी हुआ। अब चूंकि ये सरकारी मुलाजिम थे तो इनको अगर मेल नहीं मिलेगी तो इनके लिए भी परेशानी होगी और डिपार्टमेंट के लिए भी परेशानी होगी।
तो ये काफ़ी परेशान थे कि इनको मेल्स नहीं मिल रही है और साथ में इनको ये पता चल गया था कि ये जो मैनीटर है वो मेल कैरियर कैरियर्स को मार रहा है। तो इन्होंने अपने एक साथी के साथ कई जगह जहाँ पर इस मैनीटर ने ज़्यादा लोगों को मारा था, उस जगह पर बेट्स बांधे और मचान पर बैठे। बेट्स मल्टीपल जगह पर बाँध दिए ताकि जिस भी बेट को मारेगा उसके आसपास ये कहीं पर मचान बना के बाद में बैठ जाएँगे। बेट्स को अच्छी तरह इन्होंने पेड़ों से बाँध दिया ताकि अगर टाइगर उसे मारे तो ले जा ना पाए। कई उपाय किए इन्होंने, कई बार जंगलों में रात रात भर, दिन दिन भर बैठे रहे, ढूंढते रहे, लेकिन इन्हें कहीं भी मैनीटर का सुराग नहीं मिला। अब इनकी समझ में नहीं आ रहा था कि आगे क्या ऐसा किया जाए कि ये मैनीटर को मार सकें। तो इन्होंने एक नई योजना बनाई, इनके दिमाग में एक ये बात आई कि ये मेल कैरियर्स को मार रहा है, यानी कि जो हरकारे हैं उनको मार रहा है। क्यों नहीं इनमें से कोई एक व्यक्ति खुद हरकारा बन जाए और दूसरा मचान पर बैठ जाए। तो काफ़ी देर तक सोच विचार करने के बाद ये लोग इस निष्कर्ष पे पहुँचे कि उन्हें ये चाल चलनी चाहिए, ऐसा करना चाहिए कि ये हरकारा बन के आए कोई व्यक्ति और दूसरा उस मचान पे बैठे और उस जगह पे जहाँ पर इसने हरकारों को मारा है वहाँ पर मचान बनाया जाए। मचान इन्होंने बना लिया और उसमें कौन बैठेगा इसका निश्चय किया इन्होंने कॉइन उछाल के। कॉइन उछालने के बाद यह निश्चय हुआ कि मरविन जो है वो हरकारा बनेंगे और इनका जो साथी है वो हम मचान पे बैठेगा। सारी स्टेज सेट हो गई, मचान पे इनके साथी बैठ गए जो इनसे काफ़ी जूनियर था, काफ़ी यंग था। और यह उस जगह से जो इन्होंने मार्क की थी जहाँ से हरकारे के रूप में पैदल चलेंगे वहाँ तक अपने घोड़े में गए और वहाँ से इन्होंने घोड़ा भिजवा दिया। उसके बाद ये वही हरकारे का रूप धर के, एक पगड़ी पहन के, धोती पहन के और कंधे में वो लकड़ी रख के, जिसके एक तरफ पे एक थैला सा बधा है और दूसरी तरफ उसके घुंघरू बधे हैं, उस लाठी को कंधे में रख के चलने लगे। ज्यों-ज्यों ये चल रहे थे तो आवाज़ आने लगी। अब शाम का समय था, अंधेरा हुआ था, तो जब ये कुछ देर आगे चले तो इनको ये लगने लगा कि इन्होंने बड़ा ही खतरनाक काम कर दिया है। अगर वहाँ पहुँचने से पहले ही इन पर हमला कर दिया तो ये क्या करेंगे। इनका जो ये प्लान था उसमें अब इनको बहुत बड़े-बड़े फ्लॉज नज़र आने लगे। फ्लॉज ये थे कि एक तो अगर रास्ते में मैनीटर ने इन पर हमला किया तो अपने आप को कैसे बचाएंगे।
कोई उपाय नहीं था। और दूसरा फ्लॉ इनका ये था कि अगर मैनीटर ने हमला किया, गोली चलाने वाले ने गोली चलाई, तो कैसे पता चलेगा कि वो गोली किस पर चलाए? दोनों अगर गुत्थम गुत्था हैं तो ऐसे केस में भी वो मैनीटर को मार नहीं पाएगा। अगर गोली चला दी तो पता चला मैनीटर के बजाय उसने अपने साथी को ही मार। तो इनके इस प्लान में बहुत बड़े फ्लॉज थे। तो इस प्रकार जब ये चलते रहे तो कहें कि मुझे बड़ी मुश्किल हो गई कि मैं कैसे उस मचान के पास में पहुंचूं। मुझे ये लगने लगा कि मैनीटर मेरे पीछे है और वो वहाँ पहुँचने से पहले ही मुझे मार देगा। ऐसा लगा मुझे कि मैं ज़ोर से चीखूं और फिर दौड़ लगा के भाग जाऊं, लेकिन वो भी हो नहीं पाया। कह बहरहाल जैसे तैसे मैं उस मचान के जब पास में पहुंचा तो मैंने पहले ही अपने साथी को आवाज़ लगा ली। साथी ने कहा, घबराओ मत अरविंद, आ जाओ ऊपर, लगता है ओल्ड मैन अब आप ओल्ड हो गए हैं, इसलिए आपकी आपको डर लगने लग गया है और खाम खामा आपको ऐसा लग रहा है कि मैनीटर आपके पीछे आ गया, मैनीटर कहीं है नहीं आसपास। फिर उसके बाद मैं मचान पे चढ़ा और पूरी तरह से शेकन था मैं। और उसके बाद मैंने अपने साथी से रिक्वेस्ट की कि अब कल से हम इस प्लान को फॉलो नहीं करेंगे। लेकिन मुश्किल ये थी कि मेरा साथी ये मानने को तैयार नहीं था, वो मेरी बात को समझने को ही तैयार नहीं था। अगले दिन उसने कहा कि वो हरकारा बनेगा और मचान पे मैं बैठूंगा। कह मैं मचान पर बैठ गया प्लान के मुताबिक और ये चला गया उस जगह जहाँ से इसने पैदल चल के आना था शाम के अंधेरे में। ये पैदल चलना शुरू हुआ वहाँ से। जैसे मचान के पास में पहुँचा था, वहाँ से कुछ दूर होगा, तो मुझे ये लगने लगा कि इसके पीछे कोई साया चल रहा है। पहले तो जब ये अपनी जगह से चला था मुझे तब से डर लगने लगा, पता नहीं रास्ते में कहाँ उस पर मैनीटर हमला कर दे, और कर देगा तो मैं क्या करूँगा, मेरे पास कोई उपाय था नहीं उसको रोकने के लिए या उसको बचाने के लिए। लेकिन अब चूंकि ये आगे आ गया, इसका साया मुझे दिखाई दिया और मैं बड़ा खुश हुआ। कहे ज्यों ज्यों ये मचान की तरफ आया तो अचानक इससे 20-25 गज की दूरी पर मुझे कोई ऐसा लगा कोई साया चल रहा है, एक इलोंगेटेड बॉडी धीरे धीरे इसके पीछे आ रही है। कहे मैंने गौर से उसे देखा, निश्चित रूप से वो मैनीटर ही हो सकता था और कुछ नहीं हो सकता था। कहे जब ये कुछ और आगे आया तो फिर मैं अपने आप को रोक नहीं पाया, मैंने निशाना लगाया और उस साये पर फायर कर दिया। फायर करने से पहले मैं एक बार ये सोच रहा था अपने साथी को आवाज़ लगाऊँ और उससे कहूँ वो दौड़ लगा के भागे वहाँ से, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया। क्या उसके बाद जब मैंने फायर किया तो मेरा साथी चिल्ला पड़ा कि ओल्ड मैन क्या कर रहे हो तुम, तुम्हारी गोली मेरे कनपटी से कान के पास से होके चले गई। क्या उसके बाद मैंने उसको मचान में खींच लिया और उसको बताया कि तेरे पीछे मैनीटर आया था। क्या मचान पर हम बैठे रहे, सुबह नीचे उतरे, मैं हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंट था कि जहाँ पर मैंने गोली चला रखी है वहाँ पर मैनीटर को गोली लगी होगी और खून गिरा होगा। क्या मैंने आसपास सर्च किया, बहुत देखा, खून का कहीं कोई नामो निशान नहीं था और उसके अलावा कहीं कोई टाइगर के पैरों के निशान भी नहीं थे। अगर गोली उसको नहीं लगी होती और वो अगर स्टॉक कर रहा था मेरे साथी को तो ज़रूर उसके पैरों के निशान बने होते, लेकिन ऐसा भी कुछ नहीं था। तो फिर मेरा साथी मेरी मजाक बनाने लग गया। क्या उसके बाद हमने इस प्लान को भी अबेंडन कर दिया। लेकिन कुछ ही दिनों बाद एक लोकल शिकारी ने अपने ही खेत के पास में इस One-Eyed Maneater को मार दिया था। तो कहते हैं कि मैनीटर को मारने के लिए हमने कुछ ऐसे प्लान्स बना दिए थे जिनमें बहुत सारी खामियां थी और वो हमारे लिए बहुत ख़तरनाक हो सकता था। लेकिन अंततोगत्वा खुशी की ये बात रही कि हम में से किसी का कोई नुकसान नहीं हुआ और किसी तीसरे शिकारी ने फाइनली उस मैनीटर को मार ही दिया। तो दोस्तों ये थी स्टोरी One-Eyed Maneater की। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। जल्दी ही एक और स्टोरी के साथ फिर हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। नमस्कार।